नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Suresh Parihar mind care hospital and research centre से आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का जो विषय है वो ये है कि सास और बहू के रिश्ते को अच्छा करके परिवार को और ज़्यादा मजबूत कैसे करें। दोस्तों, ये जो समस्या है ये बहुत सारे लोगों के साथ में आती है और आज के वक्त में एक बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता है, जहाँ पर पहली बार ऐसा होने लगा है कि जो बहुएं हैं वो स्मार्टफोन के साथ में अपने ससुराल में आ रही है। तो ये बात इस वजह से ये बड़ा इशू नहीं है कि स्मार्टफोन की वजह से ये बहुत सारे जो इश्यूज है वो हो रहे हैं, मैं ऐसे नहीं कहना चाहता, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि दुनिया बदली है, वक्त बदला है, बहुएं और ज़्यादा स्मार्ट हुई है, लेकिन घर की जो मजबूती है वो इस बात पे बहुत ज़्यादा निर्भर करती है कि सास और बहू के बीच में रिश्ता कैसा है। अगर सास और बहू के बीच में रिश्ता बहुत अच्छा है, अगर उनके बीच में बहुत एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग है, तो मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि वो घर बहुत ही ज़्यादा मजबूत रहेगा, वो घर बहुत ही ज़्यादा तरक्की करेगा। और जैसे हमारे भारतीय संस्कृति में कहा जाता है कि जब एक लड़की पैदा होती है तो एक लक्ष्मी का रूप होती है। उस लक्ष्मी को देखकर उसके जो पिता है, उसके भाई है, सबको एक motivation मिलता है कि हम और अच्छे से काम करें, हम हमारे लिए, परिवार के लिए, समाज के लिए, देश के लिए अच्छा काम करें और धन दौलत दौलत से और समृद्धि से उस घर को और बढ़ाएं। वो एक motivation होता है। और उसके बाद में जब वो किसी दूसरे के घर में जाती है तो वहाँ पर भी वो लक्ष्मी का रूप होती है, वो समृद्धि लेकर आती है। लेकिन अगर ये जो रिश्ता है इसको अगर हम और डबल कर लें तो आपने गणित में एक स्क्वायर सुना होगा कि दो का जो स्क्वायर है वो चार होता है और तीन का जो स्क्वायर है वो हो जाता है नौ। तो इस प्रकार से स्क्वायर के अंदर, घर के अंदर लक्ष्मी होती है। ये लक्ष्मी आपस में मिलकर एक और एक दो नहीं होती, ये एक और एक ग्यारह का रूप बनाती है। आपके घर के अंदर सुख समृद्धि बहुत ज़्यादा बढ़ेगी। अगर ये जो लक्ष्मी है ये इस घर के अच्छाई के लिए, इस घर को और ज़्यादा मजबूत करने के लिए काम करने लग जाए। ये मैंने वीडियो बनाने का जो मुझे motivation मिला, मैं बहुत सारी काउंसलिंग मैंने इस विषय पे की, लोगों को बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिला, सबको बहुत हुआ। लेकिन एक ऐसी काउंसलिंग जिसमें मैं किसी का नाम नहीं लूँगा, मैं सिर्फ जगह का नाम लूँगा कि जो लड़की है वो मेरे पास में जो निर्वाणा है वहाँ की है। उसकी चार साल पहले शादी हुई, दो साल पहले उसका बच्चा हुआ, लड़का है, और उसकी जो ससुराल है वो चार सौ पैंसठ आर डी है। और उनके घर के अंदर दिक्कत आई और उस दिक्कत का क्या कारण था उसको थोड़ा समझने का प्रयास किया। तो उसमें एक बात सबसे प्रमुख ये आई कि घर का जो एक सिस्टम होता है वो सिस्टम हर एक घर का अलग होता है, और इस वजह से लड़की जब ससुराल में जाती है उसको थोड़ा सा वक्त चाहिए होता है एडजस्ट होने के लिए। दूसरी बात यह है कि जो सास होती है वो अपने वक्त की बहू होती है, वो बहू अपने वक्त की होती है। अभी इस केस में इनकी जो सास है वो सास उस वक्त की बहू थी जब स्मार्टफोन नहीं थे, जब मोबाइल पे बातें नहीं होती थी, जब लाइट भी ढंग से नहीं होती थी, जब ना एसी था, ना पंखा था, ना कूलर था, तब तो जिंदगी बहुत कठिन थी। और उस कठिन जिंदगी में सबसे जो कठिनाई थी वो उनकी खुद की सास थी। उनकी खुद की जो सास थी उन्होंने उसको किस प्रकार से रखा वो बात उसके जहन में है। लेकिन अब वक्त बदल गया है, अब वो चाहती है कि जैसे मैं बहू के रूप में रही थी वैसे ही मेरी बहू जो है वो रहे। तो ये बहुत बड़ी एक समस्या उस घर के अंदर पैदा हुई, जिसकी वजह से क्या है कि उनके अंदर छोटी मोटी खिटपिट होने लगी। और ये बात जो है वो सब जगह के लिए लागू है, ये बात शहरों के लिए भी लागू है, ये बात गांवों के लिए भी लागू है, और ये बात गरीबों के लिए लागू है, ये बात अमीरों के लिए लागू है। ये समस्या हर घर की समस्या है कि जो जिस स्तर पे है उस स्तर से वो आगे आया है, लेकिन आगे आने के चक्कर में वो ये भूल चुका है कि ये स्तर अलग है। जिसने इस परिवर्तन को महसूस कर लिया, जिसने इसको स्वीकार कर लिया, वहां पर समस्या कम है। दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम और वो ये कि इस पूरे केस के अंदर जो पतिदेव हैं उनको एक जज की भूमिका निभानी होती है। और जज का एक मुख्य काम क्या होता है? मुख्य काम ये होता है कि सही वक्त पर सुनवाई, कि सिर्फ सुनवाई नहीं, सही वक्त पर सुनवाई। उनके बीच के उनकी बात भी सुनिए और उतनी ही शिद्दत के साथ में जो दूसरी पार्टी उनकी बात सुनिए, दोनों की बात सुनिए। सुनने में कोई आप परेशानी ना महसूस करें, सुनने के लिए हमेशा तैयार रह, रहें, अपने दोनों कान खोल कर सुनें। ऐसा नहीं है कि आप मोबाइल चला रहे हैं और आपने उनकी बात सुनी तो वो ये भी सोचेंगे कि भी मेरी बात तो उन्होंने मोबाइल चलाते हुए सुनी है और उनकी बात जो है वो बिना मोबाइल के सुनी है। आप अगर बहुत अच्छे से उनकी बातों को सुनेंगे तो उसके बाद में आप पाएंगे कि बात तो कुछ है ही नहीं। अब उस कुछ है ही नहीं बात के अंदर से भी आपको उनकी कमियां और उनकी अच्छाइयाँ, उनकी कौन सी बात सही है और कौन सी बात गलत है, ये दोनों निकालनी है। दोनों पार्टियों की दोनों बातें निकालनी है आपको। और ये जो काम है ये आपको बहुत ही आसान लगने लग जाएगा वक्त के साथ में। लेकिन अगर मुश्किल लगे तो उसके लिए हम तैयार बैठे हैं, हमारे पास में वो तमाम सुविधाएं भी है और ये सुविधा जो है हम देते भी हैं कि हमारे पास में आइए और हमें अपनी बातें सुनाइए और उस उन सब बातों में से कौन सी बात सही है और कौन सी बात गलत है हम उसको छांटते जाएंगे। और एक वक्त ऐसा आ जाएगा कि दोनों एक दूसरे से जो दोनों का तालमेल है वो बहुत अच्छे से हो जाएगा। मैंने बहुत सारे ऐसे केस देखे हैं कि इन सास बहू की लड़ाई के चक्कर में जो पतिदेव हैं वो परेशान हो जाते हैं, उनका काम डिस्टर्ब हो जाता है, उनका बिजनेस डिस्टर्ब हो जाता है। बहुत सारे लोगों को अपना घर छोड़ना पड़ता है, वो कहते हैं हम तो अलग होंगे। और ऐसे भी मैंने केस देखे हैं जहाँ पर ये चीज़ें चली लेकिन वो बहुत अच्छे से मैनेज हो गई। अब वो एक ही घर में रहते हैं, बहुत अच्छे से एंजॉय करते हैं। वो उनको अच्छा लगता है कि हमारे घर के अंदर एक ऐसे सदस्य हैं जिनसे हम कभी भी राय ले, ले सकते हैं, एक ऐसे सदस्य हैं जो उनको समझते हैं। कब वो जो बहू है वो भी सोचती है कि मेरे साथ में एक ऐसा ऐसी एक सहेली की तरह एक साथी है जो मुझे समझती है, जब मैं उदास होती हूँ तो वो मेरे साथ बात करती है, मुझे पूछती है कि क्या हुआ। और जो सास है वो भी ये समझती है कि देखो मुझे बहुत सारी सुख सुविधाएं जो है इनकी वजह से मिलती है। हाँ, मैं अपनी उम्मीदों को बहुत ज़्यादा ना बढ़ाऊं, मैं वही उम्मीदें रखूं जो मुझे आज के वक्त में रखनी चाहिए। तो अल्टीमेट मेरा बात यही है कि आपका परिवार इस देश के लिए एक बहुत बड़ी शक्ति है। अपने परिवार की शक्ति को पहचानें, अपने परिवार को मजबूत करें ताकि ये देश मजबूत होगा। आपको अगर मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको कृपया लाइक करें। अगर आपको किसी प्रकार की मानसिक परेशानी है, मन में चिंता, डिप्रेशन, अवसाद रहता है, तो आपके लिए पूरे सात हफ्ते की जो एक डिजिटल काउंसलिंग प्रोग्राम और उसके साथ में बहुत सारे जो ऑनलाइन ऑफलाइन जो सेशन, हमने पूरा एक प्रोग्राम बनाया है और उसका नाम है CBT therapy advance course. वो हम डिजिटल माइंड केयर इंडिया नाम के जो प्लेटफॉर्म है उस पर आप सभी को उपलब्ध करवाते हैं, जिसका लिंक इसी वीडियो के साथ में है। कृपया उसे ज़रूर चेकआउट करें और आप या आपके किसी साथी को जिसको उसकी आवश्यकता है उसको ज़रूर भेजें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. जय हिंद, जय भारत।